हेलो बच्चों, आज मैं आपको क्लास टेंथ जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी वर्कशीट नंबर नाइन समझाऊँगी, जिसकी डेट थी आपके पास ट्वेंटी फोर्थ जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी। आज की वर्कशीट में हम कौन सा टॉपिक करने वाले हैं? Pair of linear equation in two variable, consistency और इनकंसिस्टेंसी। है तो ये चैप्टर नंबर थ्री की वर्कशीट आपकी, ठीक है, जैसे आपकी वर्कशीट नंबर एट थी चैप्टर नंबर थ्री की, ठीक है ना। लेकिन आज हम कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी के बारे में पढ़ेंगे। देखो, आपको ये तो पता ही है कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है linear equation in two variable की, a x plus b y plus c, ये होती है, यही होती है ना। अगर आपके पास दो इक्वेशन है तो आप लिखोगे a one x plus b one y plus c one is equal to zero, a two x plus b two y plus c two is equal to zero, ठीक है। तो ये आपकी स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगी कब, जब आपके पास दो इक्वेशंस होंगी, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर कंसिस्टेंसी और इनकंसिस्टेंसी होता क्या है। देखो, जो हमारे सॉल्यूशंस निकलते हैं ना इससे, वो दो तरीके के हो सकते हैं, एक कंसिस्टेंट हो सकते हैं और एक इनकंसिस्टेंट हो सकता है, ठीक है ना। कंसिस्टेंट भी दो तरीके के हो सकते हैं, मतलब कंसिस्टेंट का मतलब क्या है कि जिसके या तो यूनिक सॉल्यूशन हो या इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो, ठीक है। यूनिक सॉल्यूशन मतलब एक सॉल्यूशन हो, इनफाइनाइट मतलब बहुत सारे सॉल्यूशन हो, और इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है, नो सॉल्यूशन, ठीक है। अब पता कैसे चलेगा कि जो सॉल्यूशंस है वो मेरे कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, या मैं ये बोलूं कि वो मेरे यूनिक है, नो सॉल्यूशन है या इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, ये हमें कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए ना आपको यहाँ पर ये कंडीशन दे रखी है। अगर आपके पास a one upon a two, जो ये दो इक्वेशंस है, इससे ही पता चलता है, ठीक है, नॉट इक्वल टू है b one upon b two के, तो इसका मतलब वो यूनिक सॉल्यूशन है, ठीक है ना। अगर आपके पास a one upon a two b one upon b two के इक्वल है और c one upon c two के भी इक्वल है, तो इसका मतलब उसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस है, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास a one upon a two b one upon b two के तो इक्वल है, लेकिन वो c one upon c two के इक्वल नहीं है, तो इसका मतलब उसके नो सॉल्यूशंस है, ठीक है। तो आपको ये कंडीशंस याद रखनी पड़ेंगी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बोर्ड एग्जाम में भी कई बार आते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन। वन मार्क के क्वेश्चंस तो आ ही जाते हैं कि आप ये बताओ कि वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, ठीक है ना। तो कंडीशंस नहीं देते वो, आपको क्या करते हैं, दो इक्वेशन दे देते हैं, ऐसे कोई सी भी इक्वेशन बना के दे देंगे, जैसे two x plus three y plus five is equal to zero दे दी, ठीक है। अब यहाँ पर four x plus six y plus ten is equal to zero दे दी, और आपसे कहेगा कि बताओ ये जो इक्वेशन है इसके जो सॉल्यूशंस है वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है।
या फिर इस, ये जो सॉल्यूशंस है इसके कौन से सॉल्यूशंस है, यूनिक है, इनफाइनाइट है या नो सॉल्यूशन है। तो उसके लिए आपको ये कंडीशंस याद रखनी पड़ेंगी, ये तीनों ही कंडीशंस, ठीक है ना। वन मार्क के क्वेश्चंस में ये आ जाते हैं, ठीक है। अब बात आती है, ये तो हमने जान लिया चलो कि ये सॉल्यूशंस कैसे निकालेंगे। अब अगर हम इन्हें ग्राफिकली देखें, ग्राफिकली जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर तीन ग्राफ आपके पास बने हुए है ना। क्रॉसिंग लाइन है ये फर्स्ट वाला, ऐसे क्रॉस करके जा रहा है, उसे बोलते हैं क्रॉसिंग लाइन, या फिर आप उसको कह सकते हो इंटरसेक्टिंग लाइन। तो अगर आपके पास पता है यूनिक सॉल्यूशन है तो उसके जो ग्राफ अगर आप बनाओगे उन दोनों इक्वेशंस का, तो वो हमेशा इंटरसेक्टिंग ही बनेगा, मतलब वो दोनों जो लाइंस बनेंगी वो कट करके ही जाएंगी, ठीक है। सेकेंड वाला है आपके पास ओवरलैपिंग लाइंस, मतलब एक के ऊपर एक। अगर आपने इन दोनों इक्वेशंस का ग्राफ बनाया तो एक ही आया, दूसरा भी इसी के ऊपर ही आ जाएगा, उसको बोलते हैं ओवरलैपिंग लाइंस। अब वो कब बनता है, जब आपके पास इनफाइनाइट सॉल्यूशंस हो, तो उसका ग्राफ कैसे बनता है, कोइंसिडेंट लाइंस बनती है, मतलब एक लाइन के ऊपर ही दूसरी लाइन बनती है, उसको ही हम बोलते हैं ओवरलैपिंग लाइंस, ठीक है। थर्ड वाला है lines move at equal distance. तो देखो ये रही, इसको हम बोलते हैं पैरेलल लाइंस। और ये कब बनती है, जब हमारे पास दो सॉल्यूशन होते हैं। तो हमारी लाइंस कैसे बनेंगी, ग्राफ पे अगर हम उसे देखेंगे तो कैसे बनेगा, वो पैरेलल लाइंस वाला ग्राफ बनेगा, ठीक है ना। तो ये आपके पास ग्राफ की तीनों चीजें लिखी है। तो ये भी वन मार्क में पूछ लिया जाता है कि यूनिक सॉल्यूशन का ग्राफ कैसे होता है, तो इंटरसेक्टिंग लाइंस होता है। इनफाइनाइट सॉल्यूशन का ग्राफ कैसे होता है, कोइंसिडेंट लाइन होता है। और नो सॉल्यूशन का ग्राफ कैसे होता है, पैरेलल लाइंस होता है, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखो आपको इक्वेशंस दे रखी है, ठीक है, और आपको बताना है कि वो कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है, और अगर कंसिस्टेंट है तो कैसे सॉल्यूशन है और ग्राफ पे कैसे आएंगे, ठीक है। चलिए हम एक देखते हैं यहाँ पर। तो x minus two y plus one is equal to zero है और three x plus four y minus twenty is equal to zero है। तो ये तो आपको पता है ना, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन लगा देंगे। तो पहले वाला ये ए वन और ए टू है, ये बी वन और बी टू है, ये सी वन और सी टू है, है ना। तो चलिए A one upon A two देखते हैं, तो वो आया वन अपॉन थ्री, ये रहा वन, ये रहा और थ्री ये रहा। अब B one upon B two देखते हैं तो वो आया माइनस टू अपॉन फोर, इसका मतलब वो कितना आया माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। C one upon C two देखते हैं तो वो आया वन अपॉन माइनस ट्वेंटी। तो देखो A one upon A two तो नॉट इक्वल टू है B one upon B two के, क्योंकि ये वन अपॉन थ्री है और ये माइनस वन अपॉन टू है। अब ये तो नॉट इक्वल है, तो जब ये नॉट इक्वल थे तो क्या था, पहला ही केस आ गया, ये तो आ गया ना। तो ये यूनिक सॉल्यूशंस थे और कंसिस्टेंट था और इंटरसेक्टिंग लाइन इनका ग्राफ बनेगा, है ना। तो देखो वही मैंने लिख दिया, कंसिस्टेंट, यूनिक सॉल्यूशन और इंटरसेक्टिंग लाइन, तीनों चीजें लिख दी, ठीक है। उसी तरीके से सेकेंड इक्वेशन अगर हम यहाँ देखें तो two x plus three y minus nine is equal to zero, four x plus six y minus eighteen is equal to zero. तो a one upon a two अगर मैं देखूं तो टू अपॉन फोर, इसका मतलब वन अपॉन टू है। B one upon b two मैं देखूं तो थ्री अपॉन सिक्स, मतलब वो भी वन अपॉन टू है कट करके। और c one upon c two देखूं तो मैं minus nine upon minus eighteen, minus से माइनस कट गया, ये भी वन अपॉन टू है। तो ये तो तीनों इक्वल है। A one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two, है ना, तीनों इक्वल। तो ये कंसिस्टेंट तो है ही है, इसके साथ इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशंस है। और इसका ग्राफ कैसे बनेगा, कोइंसिडेंट लाइंस, मतलब एक के ऊपर एक ही लाइन आ जाएगी, ओवरलैपिंग हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर थर्ड दे रखा है, x plus two y minus four is equal to zero, two x plus four y minus twelve is equal to zero, ठीक है ना। तो a one upon a two अगर हम देखें तो वन अपॉन टू आया, b one upon b two हम देखें तो टू अपॉन फोर है, मतलब वन अपॉन टू आया। C one upon c two हम देखें तो माइनस फोर अपॉन ट्वेल्व है, माइनस का, तो ये आया वन अपॉन थ्री। इसका मतलब ये दोनों तो इक्वल है, a one upon a two is equal to b one upon b two है, लेकिन वो c one upon c two के इक्वल नहीं है। तो जब वो c one upon c two के इक्वल ना हो तो उसे हम बोलते हैं इनकंसिस्टेंट। और उसके सॉल्यूशंस कैसे होते हैं, नो सॉल्यूशंस। और ग्राफ कैसे बनता है, पैरेलल लाइंस, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे भी इससे रिलेटेड सेम वही है, आपको बस ये टेबल कंप्लीट करनी है, इक्वेशंस आपको दे रखी है। देखो तो two x minus three y minus eight is equal to zero, four x minus six y minus nine is equal to zero. देखें तो a one upon a two ये सब आपको लिखना है, तो मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, ठीक है, टेबल में इतना स्पेस नहीं है इसलिए मैं यहाँ लिख रही हूँ। तो ये आ जाएगा one upon two. B one upon b two अगर मैं देखूं तो minus three upon minus six, तो ये भी आ गया मेरा one upon two. C one upon c two मैं देखूं तो minus eight upon minus nine, तो ये आया मेरा एट अपॉन नाइन। तो इसका मतलब a one upon a two is equals to b one upon b two but not equal to c one upon c two. अभी किया ये हमने, क्या था वो, तो वो था मेरा इनकंसिस्टेंट, है ना। और उसके सॉल्यूशंस कैसे थे, नो सॉल्यूशन, उसमें सॉल्यूशन नहीं थे और वो पैरेलल लाइन बनता है, ठीक है। चलिए सेकंड वाला यहाँ करते हैं।
तो x minus two y is equals to zero है और three x plus four y minus twenty is equal to zero है। तो अगर हम a one upon a two देखें तो वो तो वन अपॉन थ्री आ रहा है। B one upon b two देखें तो वो माइनस टू अपॉन फोर आ रहा है तो इसका मतलब माइनस वन अपॉन टू आ रहा है। सी वन देखो यहाँ पर कांस्टेंट वाला नहीं है तो आप ज़ीरो ले सकते हो। तो c one upon c two देखें तो ज़ीरो अपॉन माइनस ट्वेंटी तो ज़ीरो आ रहा है। साफ़ पता चल रहा है a one upon a two not equal to है b one upon b two के। तो ये फ़र्स्ट वाला केस है। तो कंसिस्टेंट तो है है ना? और उसके साथ साथ इसमें क्या है? यूनिक सॉल्यूशन है मतलब वन सॉल्यूशन है। ठीक है, और इसकी लाइन कैसे बनेगी? इंटरसेक्टिंग लाइंस बनती है इसकी। ठीक है ना? चलिए थर्ड वाला देखते हैं। X plus y is equals to six है और two x plus two y is equals to twelve है। तो a one upon a two अगर मैं देखूँ तो वन अपॉन टू है। बी वन अपॉन मैं बी टू देखूँ, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन है। B one upon b two देखूँ तो वो भी वन अपॉन टू ही है। और c one upon c two देखूँ तो minus six upon minus twelve है। आप सोच रहे होंगे ये माइनस कहाँ से आया? देखो ये is equal to के बाद लिखा है। तो आप इसको पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लो, ठीक है ना? अब आ गया माइनस, तो माइनस से माइनस कट गया तो ये भी वन अपॉन टू है। तो इसका मतलब a one upon a two is equals to b one upon b two है, is equals to c one upon c two है, तीनों इक्वल है। तो ये कंसिस्टेंट तो है ही है, साथ के साथ इसके कौन से मैनी सॉल्यूशंस, बहुत सारे सॉल्यूशंस हैं, या फिर आप कह सकते हो इनफाइनाइट सॉल्यूशन, ठीक है। और अगर हम इसका ग्राफ देखें तो कैसे बनेगा वो, कोइंसिडेंट ओवरलैपिंग लाइंस बनेगी इसके अंदर, ठीक है ना। तो ये थी आपके पास वर्कशीट नंबर नाइन, छोटी सी वर्कशीट थी, बस आपको क्या याद होना चाहिए, आपको ये अच्छे से याद होनी चाहिए ये, ठीक है। अब वर्कशीट नंबर टेन जो है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.